फ्रेंड्स, आप लोग जानते ही हैं कि ये जो बाइक्स होती हैं उसमें दो तरीके की timing chains आती हैं। एक ये नॉर्मल वाली timing chain होती है जिसको कहते हैं बुश वाली timing chain, और दूसरी होती है ये साइलेंट वाली timing chain. ये भी आपने बहुत सी बाइक्स में देखी होगी। तो ये जो बुश वाली timing chain है इसमें क्या प्रॉब्लम्स आती हैं जिसकी वजह से जो है ये साइलेंट वाली timing chain कंपनीज़ को बाइक्स में देनी पड़ गई, तो वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और ये भी बताऊंगा कि जो ये साइलेंट वाली timing chain है इसमें क्या प्रॉब्लम आती है, तो जिससे अगर आपकी बाइक में ये साइलेंट वाली timing chain लगी है तो आप उसका ध्यान रख सकें। फ्रेंड्स, ये जो बुश वाली timing chain होती है ये मेनली जो है कम्यूटर बाइक्स में आती है। जो जो कम सीसी की बाइक्स होती है उसमें ये बुश वाली timing chain आती है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम आती है कि जैसे ये जो स्प्रॉकेट है, जब तक देखिए ये चेन टाइट है तब तक तो उसमें कोई आवाज़ की प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन जैसे ही timing chain थोड़ा सा लूज़ हो जाती है या फिर ये जो स्प्रॉकेट है चलते चलते देखिए इसमें निशान पड़ जाते हैं, यहाँ पे देख रहे हैं आप, ये निशान ये निशान पड़ जाते हैं, तो उसमें ये प्रॉब्लम आती है इस तरीके की। ये देखिए, ये ऊपर से इस तरीके से हिलती है timing chain, देखिए स्प्रॉकेट के ऊपर देख रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए जो timing chain होती है ये दो तरफ से ख़राब होती है, एक तो ये स्ट्रेच हो जाती है जिसकी वजह से लूज़ हो जाती है, बाकी इसके जो है ये लिंक जो हैं ये लिंक भी घिस जाते हैं, जिसकी वजह से लिंक घिस जाते हैं या स्प्रॉकेट जो है वो घिस जाता है, तो उसकी वजह से यहाँ पे प्ले आ जाता है इस तरीके का। तो ये जो है प्ले जो है ये timing chain की आवाज़ के पीछे बहुत बड़ा रीज़न है ये, इस टाइप का प्ले। तो इसी टाइप के प्ले से निपटने के लिए ही ये जो साइलेंट वाली timing chain है ये इंट्रोड्यूस करी गई थी। अब इसमें देखिए आप, ये जो स्प्रॉकेट है इसके देखिए स्प्रॉकेट की चौड़ाई भी अच्छी खासी ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू ये जो नॉर्मल वाले स्प्रॉकेट्स होते हैं। आपने मैंने पिछले वीडियो में बताया भी था आपको कि इसमें जो गैप होता है ये हर एक टूथ के बीच में जो गैप होता है वो ज़्यादा होता है। इसमें देखिए गैप कम है। अब देखिए ये वाली जो timing chain है ये इसके ऊपर इस तरीके से लग गई। अब देखिए इसमें यहाँ पे क्या होता है, प्ले नहीं होता है। देखिए बिल्कुल फिक्स, अगर मैं देखिए इसको दिखाऊं तो देखिए बिल्कुल ज़रा बहुत ही प्ले नहीं है। ये क्या होता है, यहाँ पे छोटी छोटी स्लॉट्स होती हैं, इन स्लॉट्स के ऊपर ये एक टाइप टाइप का गियर आप कह लो इसे, इसे स्प्रॉकेट ना बोलो, ये एक तरीके का गियर होता है। ये गियर जो है बिल्कुल इससे फिक्स हो जाता है। तो इसमें क्या होता है कि अगर timing chain हल्की सी लूज़ भी हो गई है तो भी इसमें साउंड नहीं आती है। ओके फ्रेंड्स, तो ये फ़ायदा था इसका साइलेंट वाली timing chain का। और अब जो है ज़्यादातर जितनी भी बाइक्स आ रही हैं इस समय सब में जो है यही साइलेंट वाली timing chain आ रही है। साइलेंट वाली timing chain के लिए हमें साइलेंट वाले स्प्रॉकेट की भी ज़रूरत पड़ती है, साइलेंट वाले स्प्रॉकेट या गियर की ज़रूरत पड़ती है।
अब फ्रेंड्स इसका मैं आपको डिसएडवांटेज बताता हूँ। तो डिसएडवांटेज क्या होता है कि जैसे आजकल नॉर्मल जो कम्यूटर बाइक्स हैं Bajaj की या और भी कंपनीज़ की, तो उसमें क्या हो रहा है कि छोटी छोटी बाइक्स में, कम्यूटर बाइक्स में ये timing chain आ रही है। तो जो यूज़र थे वो यूज़र क्या करते हैं कि जैसे timing chain लूज़ हो गई तो क्या होता है कि वो चलाते रहते हैं। तो इसमें क्या होता है, जब timing chain ज़्यादा लूज़ हो जाती है तो क्या होता है, ये जो स्लॉट्स होती हैं जहाँ पे ये गियर फंसा हुआ है, तो क्या होता है कि ये जो है स्लिप हो जाती है timing chain. फ्रेंड्स इसके स्लिप होने के चांसेस बहुत होते हैं। तो जैसे ही स्लिप हो जाएगी timing chain तो क्या होगा कि वो जो टाइमिंग है आपकी गाड़ी में वो आउट हो जाती है। तो उसकी वजह से क्या होगा कि वाल्व जो है वो पिस्टन से हिट हो जाएगा, जिसकी वजह से पिस्टन में भी कोई डैमेज आ सकता है और वाल्व तो टेढ़े हो ही जाते हैं। तो ये जो है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देखी गई है इस इस टाइप की timing chain में, साइलेंट वाली timing chain. ये timing chain जो है ये सबसे पहले इंट्रोड्यूस करी गई थी सुजुकी फियरो जो बाइक आया करती थी उसमें इंट्रोड्यूस करी गई थी। फिर आपने एल एम एल की भी गाड़ियों में देखा होगा, एल एम एल की एनर्जी, फ्रीडम, इन सब गाड़ियों में आपने ये इस टाइप की silent timing chain देखी होगी। तो उन सब में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रही है कि जो है जैसे ही ये timing chain लूज़ हो जाती थी तो क्या होता था, स्लिप हो जाती थी। अब जबकि इसमें ये जो नॉर्मल वाली जो timing chain होती है इसमें जो स्प्रॉकेट होते हैं ये देखिए बिल्कुल बिल्कुल जो है यहाँ तक फिक्स हो जाते हैं, देखिए यहाँ तक आ जाते हैं। तो अगर बाई चांस थोड़ा बहुत लूज़ भी हो जाएगी तब भी ये timing chain आपको माफ़ कर देगी, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। बस ये होता है कंडीशन कि आप ज़्यादा तेज़ ना चलाएं गाड़ी को, ज़्यादा तेज़ चलाओगे तो उसकी टाइमिंग हो सकता है वो आउट हो जाए और उसमें कोई दिक्कत आ जाए। लेकिन इस वाली जो timing chain होती है साइलेंट वाली, तो इसमें क्या होता है कि अगर लूज़ हो गई एक बार तो आपको तुरंत इसको रिप्लेस कराना है, ज़्यादा देर नहीं करनी है। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि कौन सी timing chain जो है उसकी लाइफ ज़्यादा होती है। तो मैं आपको बता दूं कि timing chain दोनों की ही लाइफ अच्छी होती है, डिपेंड करता है कि क्वालिटी कैसी है और जो वाल्व्स हैं वो कितने हैं उसमें। जैसे अगर फोर वाल्व वाली गाड़ी है तो उसके लिए जो है थोड़ा मोटी timing chain की ज़रूरत होगी, टू वाल्व वाली गाड़ी है तो उसमें क्या होगा, पतली timing chain में भी काम चल जाता है। ओके फ्रेंड्स, वैसे अगर देखा जाए तो बुश वाली जो timing chain होती है वो ज़्यादा रिलायबल मानी जाती है। ये रिलायबल क्यों है, क्योंकि ये एक तो आसानी से मिल भी जाती है, दूसरी चीज़ की अगर जैसे लूज़ हो जाती है ज़्यादा तो भी आप इस गाड़ी को कुछ दिन तक चला सकते हो, उसके बाद आप timing chain जो है वो रिप्लेस कर सकते हो। इसमें क्या है, इसमें वो चीज़ नहीं है, अगर एक बार भी लूज़ हो जाती है तो तुरंत आपको इसको रिप्लेस कराना है, ज़्यादा दिन नहीं चलाना है। Okay friends, thanks for watching my video.